एक शहर में सीमा नाम की एक औरत अपने पति राजेश और बेटे गौरव के साथ रहा करती थी। वो लोगों के घरों में काम करके पैसे कमाती थी, क्योंकि उसका पति राजेश एक शराबी था और वो कोई काम धंधा नहीं करता था।
अरे ओ सीमा, कहाँ है तू? ला पैसे दे, मुझे शराब पीनी है।
मैं कल से इतनी बीमार पड़ी हूँ, उसकी फिक्र नहीं है तुम्हें। बस शराब शराब शराब। मैं कल से काम पर ही नहीं जा पाई तो पैसे कहाँ से होंगे?
हाँ, मुझे नहीं पता, मुझे शराब चाहिए है हर हाल में। तू पैसे नहीं देगी तो मैं घर का कोई सामान बेचकर शराब ले लूंगा।
सीमा चिल्लाती रह जाती है, पर राजेश उसकी एक नहीं सुनता। वो धीरे धीरे घर का सारा सामान बेचकर शराब खरीदने लगता है। उससे कोई मतलब नहीं था कि उसकी पत्नी बीमार पड़ी है।
मम्मी, मुझे बहुत भूख लग रही है।
भूख तो मुझे भी लग रही है बेटा, पर क्या करूं, मैं इतने बीमार हूँ कि उठ ही नहीं सकती। और तुम्हारे पिता तो जाने कौन से मिट्टी के बने हैं, उनके लिए तो शराब ही सब कुछ है। हम लोग मरे तो मर जाए, उन्हें कोई मतलब नहीं है। तभी वहां सीमा की पड़ोसन काजल मोमोज लेकर आती है। सीमा बहन, आज मैंने मोमोज बनाए थे तो सोचा तुम्हें भी दे दूं, खाकर बताना कैसे बने हैं। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद काजल बहन, इस समय हमें इसकी बहुत जरूरत थी। काजल मोमोज देकर चली जाती है और इधर सीमा और गौरव वो मोमोज खाने ही वाले होते हैं कि तभी वहां एक भिखारिन आ जाती है। भगवान के नाम पर कुछ खाने को दे दो, दो दिन से भूखी हूँ। गौरव, ये लो, मेरे हिस्से के मोमोज उसे दे दो।
नहीं मम्मी, आप खाओ, मैं अपने हिस्से के मोमोज उसे दे दूंगा।
नहीं नहीं, तू खा, मेरे हिस्से के दे दे। सीमा और गौरव बात पर बहस करने लगते हैं तो भिखारिन कहती है, अरे तुम लोग लड़ते क्यों हो, मुझे बस एक मोमो दे दो, तुम लोगों को भी तो भूख लगी होगी। ये सुनकर जैसे ही गौरव मोमोज की प्लेट लेकर उसकी तरफ बढ़ता है तो उनके घर में लगा बल्ब अचानक फूट जाता है और मोमोज की प्लेट में गिर पड़ता है। हे भगवान, ये क्या हो गया? सारे मोमोज बेकार हो गए, अब हम लोग क्या करेंगे? कोई बात नहीं, मैं खा लेती हूँ।
अरे आंटी, ये मत खाइए, आपका मुंह कट जाएगा।
वो भिखारिन मोमो खाती है पर उसे कुछ नहीं होता और अचानक वो एक परी में बदल जाती है और कहती है, मैं कोई भिखारिन नहीं, परी हूँ। मैं तुम्हारी परीक्षा लेने आई थी कि क्या तुम इतनी कठिन समय में मेरी कोई मदद करोगे या नहीं, और तुम लोग तो मेरी मदद करने के लिए आपस में ही झगड़ रहे थे, इसलिए मैं तुम्हें ये जादुई बल्ब के मोमोज दे रही हूँ। ये तुम्हारे हर मनोकामना पूरी करेंगे।
ओ my God, एक परी, वो भी हमारे घर में।
अब मैं चलती हूँ, बाय बाय। फिर वो परी वहां से चली जाती है और गौरव वो जादुई बल्ब के मोमोज ले जाकर अपनी माँ को खिलाता है। सीमा जैसे ही वो जादुई मोमोज खाती है तो उठकर बैठ जाती है। ये मोमोज तो सचमुच जादुई है, इन्हें खाकर तो मेरी तबीयत एकदम ठीक हो गई। मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ। हे भगवान, तेरा धन्यवाद।
अरे वाह मम्मी, ये तो बहुत अच्छी बात है। जादुई बल्ब के मोमोज, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। तो मम्मी, अब जब हमारे पास ये जादुई मोमोज हैं तो क्यों ना हम इससे और चीजें भी मांग लें।
कैसी चीज?
सबसे पहले तो कुछ खाने को मांगते हैं और उसके बाद अपना घर का सामान जो पापा ने शराब के लिए बेच दिया।
हाँ तो सही कह रहा है। हे जादुई मोमोज, हमें खाने के लिए दाल चावल दे दो। सीमा के इतना कहते ही दाल चावल प्रकट हो जाता है। वो लोग आराम से खाना खाते हैं और उसके बाद गौरव घर का सामान मांगता है।
हे जादुई बल्ब के मोमोज, हमें खूब अच्छा वाला महंगा महंगा घर का सामान दे दो।
नहीं गौरव, गलत बात, हमें सिर्फ अपनी जरूरत की चीजें मांगनी चाहिए।
ओ सॉरी मम्मी। हे जादुई बल्ब के मोमोज, हमें हमारी जरूरत का सामान दे दो।
गौरव के ये कहते ही उनके घर में जरूरत का सामान प्रकट होने लगता है और तभी वहां राजेश आ जाता है।
ओ अच्छा, मुझसे कह रही थी कि पैसे नहीं है और खुद घर में इतना नया नया सामान भर के रखा हुआ है, हैं?
अरे पापा, मम्मी नहीं लाई है कुछ, ये सब जादुई बल्ब के मोमोज से ही मिला है।
चुप कर, झूठ मत बोल।
राजेश सीमा को मारने लगता है। ये देखकर गौरव जादुई बॉल के मोमो से कहता है,
जादुई बल्ब के मोमोज, मेरी मम्मी को बचा लो। मेरे पापा की शराब के चक्कर में ये सब हो रहा है। मेरे पापा की शराब छुड़वा दो।
गौरव की बात सुनकर जादुई बल्ब के मोमोज राजेश को हवा में उड़ा देते हैं। वो बुरी तरह चिल्लाने लगता है। तभी अचानक उसके मुंह में एक मोमोज घुस जाता है। मोमो खाते ही राजेश का नशा एकदम दूर हो जाता है।
अरे, इन मोमोज को खाते ही मेरे शरीर में अजीब सा बदलाव हुआ है। अब मुझे शराब की बिल्कुल भी तलब महसूस नहीं हो रही है।
अगर ऐसा है तो मेरे पति को छोड़ दो जादुई बल्ब के मोमोज। राजेश एकदम जमीन पर गिर पड़ता है और उठकर सीमा के गले लग जाता है। वो सब बहुत खुश होते हैं कि अब उनका परिवार खुशहाल हो गया है।
थैंक यू सो मच जादुई बल्ब के मोमोज, तुम्हारी वजह से मेरे मम्मी पापा वापस मिल गए। सही कहा तूने गौरव, मैं भी बहुत खुश हूँ। अब हम लोग इन जादुई बल्ब के मोमोज से सबकी मदद भी करेंगे।
वो लोग अपने आसपास के गरीबों की मदद करना शुरू कर देते हैं। पर जब काजल को इस बारे में पता चलता है तो वो सोचती है, तो मेरे दिए हुए मोमोज जादुई हो गए और उससे इन लोगों ने ये सब हासिल कर लिया, पर इन पर तो मेरा हक होना चाहिए क्योंकि वो मोमोज मेरे थे। काजल सीमा के घर आकर उससे कहती है, सीमा, जब तुम भूखी थी तब मैंने तुम्हें मोमोज दिए थे, पर वो मोमोज थे मेरे ही। तो अब जब ये जादुई बन गए हैं, इन पर मेरा हक है, लाओ ये मुझे वापस कर दो। ठीक है काजल बहन, तुम इनको वापस ले लो, वैसे भी अब हमें इनकी जरूरत नहीं है, बस तुम इससे सबकी मदद करती रहना। हाँ हाँ ठीक है, पागल कुत्ते ने मुझे काटा नहीं है जो मैं दूसरों की मदद करती घूमूं। ये जादुई मोमोज तो सिर्फ मेरे काम आएंगे। काजल अपने घर पहुंचते ही और उस जादुई बॉल के मोमोज से कहती है, ए जादुई बॉल के मोमोज, मुझे बहुत सारा सोना और हीरे जवाहरात दे दो। उसके ये कहते ही पूरे घर में काला धुआं भर जाता है। <coughs> ये क्या हो गया जी, मैंने तो ज्वेलरी मांगी थी, चलो दोबारा मांगती हूँ कुछ। ए जादुई बल्ब के मोमोज, मुझे बहुत खूबसूरत बना दो। खूबसूरत बनाने की जगह जादुई मोमोज उसे बदसूरत बना देता है और उसके घर में गंदे पानी की बारिश होने लगती है। हे भगवान, ये क्या हो रहा है, ये मेरे क्या हालत हो गई। काजल वो जादुई बल्ब के मोमोज वापस सीमा के पास लेकर पहुंचती है और वो उसे वापस देते हुए कहती है, ये पकड़ो अपने मोमोज, इन्होंने मुझे बर्बाद कर दिया, देखो मेरी क्या हालत की है। अरे ये क्या हो गया। काजल वहां से भाग जाती है और उसके बाद से सीमा, राजेश और गौरव खुशी खुशी रहने लगते हैं और उस जादुई बल्ब के मोमो से सबकी मदद करते हैं।
बहुत साल पहले की बात है, एक राज्य था चंदापुर। वहां के राजा वीर प्रताप बहुत ही तेजस्वी राजा थे। वे सदैव अपनी प्रजा को सुखी देखना चाहते थे। वे अपने राज्य में हर प्रकार की सुख सुविधा देना चाहते थे। उनके राज्य में बहुत से लोग बीमार हो गए थे। प्रजा की बीमारी और उनकी कोई संतान न होने के कारण वे बहुत दुखी हो जाते थे। राजा गरीबों और भूखों की हमेशा मदद करते थे। उनके यहाँ से कभी कोई खाली हाथ नहीं जाता था। एक दिन राजा निराश होकर एक नदी के किनारे बैठे थे। तभी एक हिरण के चिल्लाने की आवाज आई, बचाओ बचाओ, कोई मुझे बचाओ, मुझे इस शेर से बचाओ।
अरे, ये किसकी आवाज़ है? कोई मुसीबत में है लग रहा है।
राजा उस आवाज की तरफ भागते हैं। राजा ने देखा, एक शेर ने हिरण के बच्चे को अपने पंजे में पकड़ रखा है। बचाओ बचाओ, राजा जी मुझे बचाओ।
चिंता मत करो छोटे हिरण, मेरे रहते हुए ये शेर तुमको कुछ नहीं कर सकता।
राजा अपनी तलवार लेकर उस शेर पर टूट पड़ते हैं।
राजा, तुम मेरे शिकार के बीच में मत आओ, यहाँ से लौट जाओ।
शेर, मैं तुम्हें आखिरी चेतावनी देता हूँ, छोड़ दो इस हिरण को, नहीं तो अंजाम के लिए तैयार हो जाओ।
दोनों के बीच बहुत युद्ध होता है और राजा शेर को मार देते हैं। तभी अचानक शेर का मृत शरीर गायब हो जाता है और हिरण एक साधु का रूप ले लेता है।
अरे, ये क्या चमत्कार है? आप कौन हैं महात्मा?
हे राजन, मैं कणक ऋषि हूँ और मैं आपकी परीक्षा ले रहा था। आपके अच्छे कामों से मैं बहुत प्रसन्न हूँ। मांगो, क्या मांगते हो राजन?
महात्मा जी, मुझे सर्वप्रथम अपनी प्रजा का सुख चाहिए। मेरे पास सब कुछ है, बस एक पुत्र की कामना है।
यहाँ से 500 कोस दूर सोनपुर में एक घना जंगल है। वहां पर एक जादुई अमृत का पेड़ है। अगर उसका एक फल आप ले आ सके तो उससे अपनी प्रजा का कल्याण कर सकते हैं। इसके साथ साथ यदि उसका एक छोटा भाग रानी को खिला दे, तब आपको निश्चित रूप से पुत्र की प्राप्ति होगी। परंतु मेरी एक बात याद रखना राजा, वहां बहुत से खतरे हैं और वो अमृत का फल सिर्फ अच्छी नीयत वालों को ही दिखता है।
अमरूद लेने के बाद आप पीछे मुड़कर मत देखना, वरना अमरूद गायब हो जाएगा।
राजा सोनपुर के जंगल की ओर निकल पड़ते हैं। वे जैसे ही सोनपुर के जंगल में प्रवेश करते हैं, वैसे ही बहुत सारे पेड़ देखकर चौंक जाते हैं।
अरे, इतने सारे अमरूद के पेड़! हे भगवान, इनमें से जादुई अमरूद का पेड़ कौन सा है?
राजा जादुई अमरूद पेड़ ढूंढते ढूंढते थक जाते हैं और एक छोटे से पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं।
ओह, थोड़ा पानी पी लेता हूँ। अरे, ये क्या, पानी तो समाप्त होने वाला है और रात भी होने वाली है।
तभी अचानक पेड़ से आवाज आती है।
हे राजन, मुझे बहुत प्यास लगी है, थोड़ा पानी पिला दो। मैं बहुत सालों से प्यासा हूँ। इस जंगल में कोई आता नहीं, मुझे पानी पिला दो।
राजा अपना सारा पानी उस पेड़ को पिला देते हैं और कुछ देर के बाद राजा स्वयं प्यास से तड़पने लगते हैं। तभी अचानक वो छोटा सा पेड़ बहुत खूबसूरत अमरूद का पेड़ बन जाता है और उसमें से बहुत तेज रोशनी आती है और राजा पर पड़ती है, जिससे राजा की भूख, प्यास, थकान सब गायब हो जाती है।
अरे, ये क्या है? इतनी रोशनी और इतना खूबसूरत पेड़ कहाँ से आ गया?
पेड़ में बड़े-बड़े अमरूद लगे हुए देखकर राजा बहुत हैरान होता है।
हे राजन, आप बहुत नेक दिल इंसान हैं। आपने बहुत से अच्छे काम किए हैं। अच्छे कामों का फल हमेशा अच्छा होता है। आप एक अमरूद ले जाइए, इससे प्रजा का कल्याण कीजिए और इसका एक बहुत छोटा सा भाग अपनी रानी को खिला दीजिएगा। आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी।
राजा अमरूद को लेकर उस जंगल से जैसे ही अपने राज्य की ओर निकलते हैं, उनके पीछे से अजीब-अजीब आवाजें आने लगती हैं, लेकिन वे पीछे मुड़कर नहीं देखते और आगे बढ़ते चले जाते हैं। राजा अपने राज्य में पहुंचकर देखते हैं कि उनके राज्य में वह बीमारी बहुत अधिक फैल चुकी है। चारों तरफ त्राही त्राही मचा हुआ है।
मंत्रियों, क्या हो रहा है ये? राज्य में ये बीमारी तो भयंकर रूप लेती जा रही है।
महाराज जी, ये अजीब तरह की बीमारी है। पूरा राज्य इसकी चपेट में आ गया है।
तुरंत वैद्य जी को बुलाया जाए।
महाराज की जय हो।
महाराज, ये बीमारी आज से सौ साल पहले आई थी, ऐसा मैंने किताबों में पढ़ा है। ये बहुत ही घातक बीमारी है, इसका कोई इलाज नहीं है। एक दूसरे को छूने से होती है।
कोई तो इलाज होगा वैद्य जी।
एक इलाज है राजन।
क्या है, कृपया बताइए।
जो जादुई अमरूद आप लाए हैं उसके बीज से एक दवा बनेगी। इसमें दो महीना का समय लगेगा। इसी दवा से सबका उपचार होगा। जब तक यह दवा बन नहीं जाती तब तक सबको घर में ही रहना होगा, कोई बाहर नहीं निकलेगा। साफ सफाई का विशेष ध्यान देना होगा।
जैसे वैद्य जी ने कहा है वैसे सबको करना होगा। कोई भी दो महीने तक घर से नहीं निकलेगा।
राजा ने उस अमरूद को एक कमरे में रख दिया। तभी अचानक अमरूद से आवाज आती है, राजन, राजन, मेरा यहाँ दम घुट रहा है, मुझे कहीं बड़ी जगह ले चलो।
अरे ये क्या, अमरूद इतना बड़ा कैसे हो गया? सैनिकों, यहाँ आओ और इस अमरूद को बड़े से कमरे में ले जाओ।
अरे ये इतना बड़ा कैसे हो गया?
फिर से आवाज आती है, राजन, मेरा यहाँ दम घुट रहा है, मुझे कहीं बड़ी जगह ले चलो।
मेरे पास इससे बड़ी जगह नहीं है।
ठीक है, आप मुझे खुली जगह पर रख दो।
सैनिकों, इस अमरूद को एक खुली जगह पर ले चलो।
सुबह हो जाती है और राज्य कर्मचारी इतना बड़ा अमरूद देखकर हैरान हो जाते हैं। वैद्य जी अमरूद के बीज से एक महीने की अवधि के अंदर दवा तैयार करते हैं। वह दवा सबसे पहले ट्रायल के तौर पर कुछ लोगों को पिलाई जाती है। इसी बीच एक व्यक्ति की मृत्यु का समाचार मिलता है। कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा ऐसी अफवाह फैलाई जाती है कि यह दवाई प्राणघातक है। राजा को चिंता हो जाती है और वे स्वयं उस दवाई को पीकर यह साबित करते हैं कि यह दवाई सबके लिए अत्यंत उपयोगी है। वही दवा फिर सभी को पिलाई जाती है और सब लोग ठीक होने लगते हैं।
हमारे राजा बहुत दयालु और प्रजा से प्रेम करने वाले हैं। उन्होंने स्वयं जंगल में जाकर इस जादुई अमरूद को लाया है।
राजा की कृपा से ही आज हमारे राज्य के सभी लोग स्वस्थ हो गए।
राजा ने उस जादुई अमरूद का एक छोटा सा भाग रानी को भी खिला दिया। रानी गर्भवती हो गई और नौ महीने के बाद उन्होंने एक सुंदर पुत्र को जन्म दिया।
राजा और रानी अपनी प्रजा की खुशी देखकर पहले से ही खुश थे। पुत्र की प्राप्ति से उनकी खुशी में बहुत बढ़ोतरी हो गई थी। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जो सबकी भलाई करते हैं, ईश्वर निश्चित रूप से उनकी भी भलाई करते हैं। झुमरू एक मदारी था। उसके पास के आंगन में एक बेल का पेड़ था। झुमरू के पास एक बंदर और एक बंदरिया थी। उनको लेकर रोज सुबह सुबह निकल जाता और जो भी कमाई होती उसी से उसका गुजारा होता। बंदर भी उसको बहुत प्यार करता था। जब वह शाम को वापस आता तो उसी पेड़ के नीचे बंदरों के साथ एक ही तखत पर आराम करता। एक दिन जब वह शाम को घर वापस आ रहा था, तभी बंदर मोटरसाइकिल वाले के सामने आ गया और बंदर घायल हो गया। झुमरू बंदर को गोद में उठाकर घर लाया, उसको दवा लगाई। बंदरिया उसके पास ही बैठी बैठी रो रही थी। एक हफ्ते की सेवा बेकार चली गई और एक दिन रात होते होते बंदर मर गया। झुमरू ने उसी पेड़ के नीचे मिट्टी खोदकर उसे दफना दिया। उसके बाद वह कई दिनों तक चुपचाप उसी तखत पर बैठा रहता। बंदरिया भी अकेली उसके इर्द गिर्द घूमती रहती। धीरे धीरे उसके पास जो कुछ भी राशन था सब खत्म हो गया। उसकी आजीविका का कोई साधन न था। एक दिन शाम को अचानक पेड़ पर कुछ पंछी चहचहाने लगे। उसने ऊपर देखा, बहुत सारे पके हुए बेल लगे थे। तभी एक बेल नीचे टपका। उसने उठाया और बेल तोड़ लिया। बेल तोड़ते ही उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। उस बेल के अंदर सोना भरा था। उसने उसका छिलका उतारकर सोना निकाल लिया और सुनार की दुकान पर बेच दिया। उसको बहुत सारे पैसे मिले। उन पैसों से उसने बंदरिया के लिए और अपने खाने का सामान लिया, कपड़े खरीदे और बाकी पैसे लेकर घर आ गया। उस दिन जब वह रात में सोया तो उसके सपने में वही बंदर आया और बोला,
मालिक, तुमने हमारी बहुत सेवा की है। मेरी बंदरिया का भी ध्यान रखना। अब से रोज एक सोने का बेर तुम्हारे आंगन में गिरेगा। तुम्हारे पास पैसों की कोई कमी नहीं होगी।
झुमरू की आंखें खुल गई। उसने सोचा,
क्या ये वाकई जादुई बेल है? चलो कल देखेंगे।
दूसरे दिन आंगन में बेल टपकते ही वह लपक गया। बेल तोड़ा तो उसमें सोना था। उसे अपने सपने पर यकीन हो गया। वह सोने को बेचकर पैसे ले आया। उसने सोचा,
अब थोड़ा सोना इकट्ठा करके दुकान पर जाऊंगा।
एक दिन लल्लू हलवाई की दुकान पर दूध खरीदने गया तो उसने पूछा।
क्या बात है झुमरू, आजकल तुम खेल नहीं दिखाते हो, सब ठीक है ना?
झुमरू बोला,
क्या बताऊँ भैया, जब से बंदर खत्म हुआ तब से मन ही नहीं करता। बंदरिया भी अकेली ही चुपचाप एक कोने में पड़ी रहती है।
लल्लू बोला,
हाँ तो बंदरिया को घर से निकाल दो और तुम कोई और काम धंधा ढूंढो। कब तक शोक मनाओगे?
झुमरू को बहुत दुख हुआ। उसने कहा,
नहीं नहीं, मैं कभी ऐसा नहीं कर सकता, वो तो मेरे साथ ही रहेगी।
लल्लू ने कहा,
ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी।
झुमरू को रोज बेल मिल जाता। जब उसके पास बहुत सारा सोना हो गया तो वह बाजार गया और वहाँ से एक टैक्सी में बैठकर शहर जाकर सोना बेच आया। बहुत सारे पैसे थे, उसे आते वक्त भी टैक्सी से ही आना पड़ा। गांव के दो लफंगे लड़कों ने उसे टैक्सी से उतरते देखा तो आपस में कानाफूसी करने लगे। उनका काम ही गांव में चोरी चकारी करना और जुआ खेलना, शराब पीना था। वे दोनों ही सारे गांव की आंखों की किरकिरी थे। बदलू बोला,
अरे आजकल तो ये मदारी किसी काम धंधे पर नहीं जाता और ठाठ देखो टैक्सी में घूमता है।
हाँ, सारे दिन तख्त पर पड़ा रहता है, पैसे कहाँ से आते हैं देखना पड़ेगा।
एक हफ्ते बाद जब झुमरू बाजार गया और वहां जाकर टैक्सी ली तो बदलू को कुछ शंका हुई। वह रघु के साथ अपनी मोटरसाइकिल से उसके पीछे पीछे शहर तक गया। झुमरू ने जब उनको अपने पीछे आते देखा तो समझ गया कि ये लफंगे उसका पीछा कर रहे हैं। उसने टैक्सी वाले से वापस चलने को कहा और घर आ गया। लेकिन बदलू और रघु उस पर निगाहें रखे हुए थे। एक दिन जब वह आंगन में बैठा था, उसी समय वे दोनों उसके घर यह पता करने आए कि आखिर उसकी आमदनी का जरिया क्या है। तभी ऊपर से बेल टपका। उन्होंने कहा,
झुमरू, आज तो तुम्हारे बेल का शरबत पी कर ही जाएँगे।
झुमरू मन ही मन बहुत चिंतित हुआ कि इन लोगों को जादुई सोने के बेल का राज पता चल जाएगा। उसने आंखें बंद की और मन ही मन प्रार्थना करने लगा।
मेरी जान बचा लो प्रभु, वरना ये दोनों मुझे खत्म कर देंगे और सारा सोना भी हड़प जाएँगे। वैसे भी घर में बहुत सारा सोना रखा हुआ है।
उसने जैसे ही बेल तोड़ा, वह अंदर से बिल्कुल खोखला निकला।
उसकी सांस में सांस आई। वो दोनों भी कम न थे। उन्हें तो उसके घर में ज्यादा से ज्यादा समय बिताना था। उन्होंने आंगन में पड़ा डंडा उठाया और दूसरा बेल भी तोड़ा। ऊपर से दो बड़े बड़े बेल सीधे बदलू और रघु के सर पर गिरे और वे दोनों सीधे दस फीट की ऊंचाई पर उड़े और आंगन के उस पार जाकर गिरते ही उनकी हड्डी पसली सब टूट गई। दूसरे दिन गांव में उनके मरने की खबर फैलते ही सब समझ गए कि जरूर इनको किसी ने मार कर फेंका है। दोनों जैसे थे वैसा ही फल मिला। उनके मरने पर किसी को कोई अफसोस नहीं हुआ। झुमरू ने देखा कि अब रास्ता साफ हो गया है। तब उसी दिन शहर जाकर सोना बेच आया। कुछ ही दिनों में उसने अपने लिए एक गाड़ी और ड्राइवर भी रख लिया। अपने घर के बगल में जमीन खरीदी और एक पक्की कोठी बनवाई। चारों तरफ बाउंड्री बनवा ली ताकि कोई ना आ सके। बेल का पेड़ जिस आंगन में था वहां सिर्फ उसके जानवर रहते थे। उसने अपने घर के सामने दो गार्ड रख लिए। अब उसका पूरा समय गांव के लावारिस जानवरों और गरीबों की देखभाल में बीत जाता। गांव वाले उसकी अमीरी देखकर हमेशा उससे दोस्ती बढ़ाने की कोशिश करते। वह अपने काम से ही काम रखता था। उसने अपने गांव में कुछ जमीन खरीदकर अस्पताल भी बनवाया। कुछ ही दिनों में उसने एक अच्छी सी लड़की देखकर शादी कर ली। अब वह झुमरू मदारी से झुमरू सेठ बन गया था। बहुत समय पहले छज्जू नाम का एक कुम्हार एक छोटे से गांव में रहता था। उसकी बेटी लाली बचपन में पोलियो हो जाने के कारण लंगड़ा कर चलती थी। लाली अपने माँ बाप के बनाए घड़े, सुराही, कुल्हड़ सर पर एक टोकरी में लेकर रोज लंगड़ाते लंगड़ाते बाजार में एक नारियल के पेड़ के नीचे बैठ जाती थी। जब से प्लास्टिक का चलन हो गया था, तब से मिट्टी के बर्तनों की खपत बहुत कम हो गई थी। एक बार छज्जू बहुत बीमार हो गया। जो भी पैसे थे सब उसके इलाज में लग गए। एक दिन घर में कुछ खाने को नहीं था। लाली अपने बर्तन लेकर नारियल के पेड़ के नीचे बैठी थी। वह सोचने लगी, कब हमारे नसीब बदलेंगे। उसी समय ऊपर से एक नारियल गिरा और उसके चार पांच मिट्टी के बर्तन फूट गए। लाली सुबकते हुए बोली, हे नारियल देवता, तुमको मेरे बर्तनों को ही तोड़ना था। इससे तो अच्छा होता मेरे सर पर ही गिर जाते, मर ही जाती तो अच्छा होता। तभी नारियल बोला,
अरे रे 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 रे, तुम इतनी निराश मत हो। अपने बर्तन उठाकर घर जाओ, मुझे भी अपने साथ लेती चलो, लेकिन इसे रास्ते में कहीं रखना मत, घर जाकर ही तोड़ना।
लाली ने अपने बर्तन समेटे और नारियल लेकर घर चली आई। अभी उसने नारियल उठाया ही था कि उसके पैर में अजीब सी सनसनाहट हुई। वह थोड़ा लड़खड़ाई और तभी एक चमत्कार हुआ। उसके दोनों पैर बिल्कुल ठीक हो गए। घर आकर देखा तो उसका टूटा फूटा घर कोठी में बदल गया था। वह सकपका गई। फिर उसने देखा कि उसकी माँ उसका इंतजार कर रही थी। वह जब अंदर आई तो नारियल माँ को दिखाते हुए उसने सारी बातें बताई। उसने कहा, माँ ये नारियल जादुई है, ये बोलता भी है, और तो और देख, अब मैं ठीक तरह से चल भी सकती हूँ। चल इसे अभी तोड़कर देखती हूँ। तभी नारियल बोला,
तुम रोज शाम को पेड़ के नीचे जाकर पानी डाल दिया करना और रोज तुम्हें एक नारियल मिल जाएगा।
जैसे ही उसने नारियल को तोड़ा, उन सब की आंखें हैरानी से फटी की फटी रह गईं। नारियल में तो सोना था। वो लोग बहुत खुश हुए। इतनी देर में छज्जू भी बिस्तर से उठकर आ गया। वह बोला,
अरे मेरी तबीयत तो बिल्कुल ठीक हो गई।
लाली हर कमरे में भाग भाग कर देख रही थी। सारी अलमारियों में कपड़े भरे थे। उसने एक अच्छी सी ड्रेस निकालकर पहन ली। फिर अपनी माँ से कहा, माँ तुम भी अच्छी सी साड़ी पहन लो और जाओ बाबा के साथ ये सोना बेच कर आओ। छज्जू और उसकी पत्नी सोना बेचकर पैसे ले आए। लाली और उसका परिवार बहुत खुश थे। अब तो रोज वह नारियल के पेड़ में पानी डालने जाते और उससे एक नारियल मिल जाता। नारियल में से निकला सोना बेच बेच कर उन लोगों की सारी तकलीफें खत्म हो गईं। लाली ने एक दिन अपनी माँ से कहा, माँ मुझे आगे पढ़ना है, मेरी पढ़ाई तो बीच में छूट गई थी। सब मुझे लंगड़ी कहकर मेरा कितना मजाक बनाते थे। माँ ने कहा, हाँ मेरी बच्ची, कल ही चलते हैं। उसका एक अच्छी से स्कूल में दाखिला हो गया। लाली स्कूल से आकर खाना खाती और तुरंत पेड़ में पानी देने जाती। उनके हालात इतने बदल गए कि गांव में सबकी नजर उनके ऊपर रहने लगी। एक दिन लाली की सहेली ने उससे पूछा, तुम लोगों ने पैर के इलाज के लिए किस डॉक्टर को दिखाया? ये तो बहुत महंगा इलाज होगा, इतना महंगा इलाज कैसे करवाया? लाली ने मासूमियत से उसे सब कुछ बता दिया। उसकी सहेली ने घर जाकर अपनी माँ से सारी बातें बताई। बस फिर क्या था, पूरे गांव में यह बात फैल गई कि लाली को रोज एक सोने का नारियल मिलता है। एक दिन गांव वालों ने तय किया कि जैसे ही लाली पेड़ के नीचे जाएगी उसको नारियल मिलेगा, वो लोग उसे छीन लेंगे। रोज ऐसा करने से एक एक दिन सब लोग नारियल अपने घर ले जाएंगे। इस तरह से सारे गांव वालों के पास बराबर सोना हो जाएगा।
लाली पेड़ के नीचे पहुंची। उसने पेड़ में पानी डाला और जैसे ही नारियल गिरा, तभी पीछे से लोगों ने उसके हाथ से नारियल छीन लिया। नारियल लाली के हाथ से निकलते ही झट से पेड़ पर चला गया और पेड़ पर से ढेरों नारियल धड़ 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 सबके सर पर गिरने लगे। किसी का सर फूटा, किसी की आंख और किसी की गर्दन। सब गांव वाले अपनी अपनी जान बचाकर भागे। लाली का हंस हंस कर बुरा हाल हो गया। तभी एक नारियल उसके सामने आकर गिर गया। उसने जैसे ही नारियल हाथ में उठाया, नारियल बोला,
अब तुम घर जाओ, ये लोग कभी तुमसे बैर मोल लेने का साहस नहीं कर पाएंगे। अगर कुछ करेंगे तो मैं निपटा लूंगा।
वह जब घर आई तो उसके घर के सामने गांव वालों की भीड़ लगी थी। सब शोर मचा रहे थे।
छज्जू को इस गांव से भगाना होगा, इसकी बेटी जादूगरनी बन गई है।
नारियल ने लाली से कहा,
तुम कुछ मत करो और घर में जाओ, मुझे यहीं छोड़ दो।
लाली घर के भीतर चली गई। नारियल अकेले ही पूरी भीड़ पर उछल उछल कर मारने लगा और अचानक फट गया। उसके फटते ही धमाका हुआ। सारे लोग तितर बितर हो गए। इसके बाद से किसी ने उस परिवार पर उंगली उठाने का साहस नहीं किया। लाली ने बहुत मेहनत से पढ़ाई की और उसने डॉक्टर बनकर पोलियोग्रस्त बच्चों का इलाज करने में अपना पूरा जीवन बिता दिया। उसने गरीब बच्चों के लिए और वृद्ध लोगों के लिए आश्रम बनवाया। जादुई नारियल ने उस गरीब परिवार को बहुत खुशियां दी।